प्रदेश में दिन और रात सर्दी सता रही है। कोहरे के साथ सर्द हवाओं ने ठिठुरन बढ़ा दी है। न्यूनतम और अधिकतम तापमान में भी भारी गिरावट आ रही है। गुरुवार को सबसे कम न्यूनतम तापमान शून्य डिग्री माउंट आबू में दर्ज किया गया। इधर सर्दी को देखते हुए जयपुर अजमेर में कलेक्टर ने आठवीं कक्षा तक के विद्यार्थियों के तेरह जनवरी तक शीतकालीन अवकाश बढ़ा दिया है। झालावाड़ जिले में भी आठवीं तक के बच्चों का अवकाश आठ जनवरी तक बढ़ाया गया है। वहीं इधर सीकर में तेरह जनवरी तक अवकाश घोषित किया गया है। सीकर में पारा एक डिग्री तो फतेहपुर में दो दशमलव आठ डिग्री रहा। अलवर, भरतपुर, भीलवाड़ा, बूंदी, दौसा, धौलपुर, जयपुर, झुंझुनू, करौली, बीकानेर, चूरू, हनुमानगढ़, श्रीगंगानगर में शीत दिन दर्ज किया गया। वहीं सीकर में शीतलहर भी चली है और इस सर्दी को देखते हुए ही जो शीतकालीन अवकाश है बच्चों के वो आगे बढ़ाए गए हैं। जयपुर अजमेर कलेक्टर जिन्होंने शीतकालीन अवकाश अब तेरह तक घोषित कर दिया है, यानी तेरह तारीख तक कक्षा आठवीं तक के बच्चों की छुट्टियां बढ़ाई गई हैं। पूरे उत्तर भारत में इन दिनों कड़ाके की सर्दी का असर देखने को मिल रहा है। कई राज्यों में कोल्ड डे से गंभीर कोल्ड डे की स्थिति बनी हुई है। लोग खुद को ठंड से बचाने के लिए अलाव का सहारा लेने को मजबूर हैं। मौसम विभाग की माने तो अभी कुछ दिन तक उत्तर भारत के राज्यों में ठंड की यही स्थिति रहने वाली है। साथ ही उत्तर भारत के कई राज्यों में घना कोहरा भी लोगों को परेशान कर सकता है। मौसम विभाग की माने तो पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, उत्तर प्रदेश और राजस्थान में अगले दो दिन तक कोल्ड डे से गंभीर कोल्ड डे की स्थिति रहने वाली है। वहीं कोहरे की अगर बात करें तो उत्तर पश्चिम भारत और पूर्वी भारत के राज्यों में अगले तीन दिन तक घना कोहरा रहेगा। मौसम विभाग की माने तो देश की राजधानी नई दिल्ली में आज और कल कोल्ड डे की स्थिति रहेगी। मौसम पूर्वानुमान एजेंसी स्काईमेट की माने तो आज लक्षद्वीप, केरल और तटीय कर्नाटक में हल्की से मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश हो सकती है। वहीं इधर तमिलनाडु, आंतरिक कर्नाटक, रायलसीमा, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के दक्षिणी हिस्से, आंध्र प्रदेश के दक्षिणी तट, मध्य प्रदेश के कुछ हिस्से, उत्तरी छत्तीसगढ़, पूर्वी उत्तर प्रदेश, झारखंड के कुछ हिस्से और बिहार में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना है। तो आपको बता दें कि जिस तरीके से सर्दी का असर पूरे उत्तर भारत में देखने को मिल रहा है, कड़ाके की ठंड पड़ रही है। वहीं मौसम विभाग का कहना है कि अभी अगले एक दो दिन और इसी तरह की स्थिति रहने वाली है। कई राज्यों में कोल्ड डे से भारी कोल्ड डे अभी दो दिन तक बना रहेगा। घना कोहरा और सर्दी से बचने के लिए लोगों को अलाव का सहारा लेना पड़ रहा है और इसी बीच में मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है कि कुछ जगहों पर बारिश हो सकती है। हल्की सी और मध्यम बारिश का पूर्वानुमान जताया गया है। कुछ इलाके जैसे पूर्वी उत्तर प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, बिहार है, जहां हल्की से मध्यम बारिश की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। यानी बारिश अगर होगी तो बारिश के चलते और ज्यादा ठंड बढ़ने के आसार नजर आ रहे हैं। अभी पूरा उत्तर भारत जो कि सर्दी से कपकपाया हुआ है, गलन भरी सर्दी का एहसास है, लोग गर्म कपड़ों में लिपटे हुए हैं, अलाव का सहारा ले रहे हैं, लेकिन फिर भी सर्दी का सितम बरकरार है और जरूरी काम होने के चलते ही लोग घरों से बाहर निकल रहे हैं, क्योंकि सुबह के वक्त में जो कोहरे का आगोश है, बारह बजे से पहले कोहरा छटने का नाम नहीं लेता, यानी बारह बजे के बाद ही सूर्यदेव के दर्शन हो पा रहे हैं।